बिता हुआ कल बुद्ध भगवान एक गाउं में उपदेश दे रहे थे उन्होंने कहा कि हर किसी को धर्ती माता की तरह सेहन सिल तथा छमा सिल होना चाहिए क्रोध ऐसी आग है जिसमें क्रोध करने वाला दूसरों को जलाएगा तथा खुद भी जल जाएगा सभा में सभी सांती से बुद्ध की वानी सुन रहे थे लेकिन वहां सभाव से ही अतिक रोधी एक ऐसा वेक्ती भी बैठा हुआ था जिसे ही सारी बाते बेतुकी लग रही थी वह कुछ देर से ये सब सुनता रहा फिर अचानक ही आग बबुला होकर बोलने लगा तुम पाखंडी हो बड़ी बड़ी बाते करना यही तुम्हारा काम है तुम लोगों को भ्रहमित कर रहे हो तुम्हारी ये बाते आज के समय में कोई माइने नहीं रखती ऐसे कई कटू बचनों सुनकर भी बुद्ध सांथ रहे अपनी बातों से ना तो वह दुखी हुए ना ही कोई प्रतिक्रिय की यह देखकर वह बेक्ती और भी क्रोधित हो गया और उसने बुद्ध के मूँपर थुक कर वहां से चला गया अगले दिन जब उस बेक्ती का क्रोध सांथ हुआ तो उसे अपने बुरे बेवार के कारण पस्तावे की आग में जलने लगा और वह उन्हें ढूंडते वे उसी स्थान पर पहुँचा पर बुद्ध कहा मिलते वह तो आपने सिस्व के साथ पास वाले एक अन्य गाउ निकल चुके थे बेक्ती ने बुद्ध के बारे में लोगों से पूछा और ढूंडते ढूंडते जहां बुद्ध प्रवशन दे रहे थे वहाँ पहुच गया उन्हें देखते ही वह उनके चर्णों में गिर पड़ा और बोला मुझे छमा किजिये प्रभू बुद्ध ने पूछा कौन हो भाई तुम्ही क्या हुआ है क्यूं छमा मांग रहे हो उसने कहा क्या भूल गए मैं वही हूँ जिसने कल आपके साथ बहुत बुरा बेवार किया था मैं सर्मिन्दा हूँ मैं मेरे दुरुष्ट आश्रन की छमा याशना करने आया हूँ भगवान बुद्ध ने प्रेम पुरुवक कहा बीतव वकल तुम्हें वही छोड़कर आ गया और तुम अभी भी वही पटके वे हो तुम्हें अपनी गलती का आभास हो गया तुमने परस्तरशाप तुमने पशताप कर लिया तुम निर्मल हो चुके हो अब तुम आज मैं बिगाड़ो उस व्यक्ति का सारा बोज उतर गया उसने भगवान बुद्ध के चर्णों में पढ़कर क्रोध त्याग का तथा छमा सिल्टा का संकर्प लिया बुद्ध ने उसके मस्तिक पर आसिस का हाथ रखा उस जिन से उसमें प्रिवतन आ गया और उसके जिवन में सत् कर बार बार दुखी होते हैं और खुद को कोस्ते हैं हमें ऐसा कभी नहीं करना चाहिए गलती का बोध हो जाने पर हमें उसे कभी ना दोहराने का संकल्प लेना चाहिए और एक नई उर्जा के साथ बर्तवान को अच्छा बनाना चाहिए कर दोच्छा बनान चाहिए